दोस्तों, भारत में लिंग को लेकर अधिकतर लोग तनाव में रहते हैं। ज्यादातर लोगों को लगता है कि उनका लिंग दूसरे लोगों की तुलना में छोटा है, इस कारण वो तरह-तरह के उपाय करते हैं, अलग-अलग तरह की दवाई खाते हैं। यही कारण है कि भारत में लिंग बड़ा करने व सेक्स संबंधी दवाओं का बहुत बड़ा बाजार है। आइए पहले जानते हैं लिंग बड़ा करने की जरूरत क्यों है और लिंग कितना बड़ा होना चाहिए, इसका क्या पैमाना है। दोस्तों, छोटे लिंग को लेकर हमारे समाज में कई तरह की भ्रांतियां फैली हुई हैं। जैसे अक्सर ऐसा माना गया है कि छोटे लिंग के व्यक्तियों से उनकी महिला पार्टनर संतुष्ट नहीं होती हैं और उन्हें कभी चरम सुख की प्राप्ति नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से वो निराश रहती हैं, मन ही मन घुटती हैं और धीरे-धीरे वो दूसरे मर्दों से आकर्षित होने लगती हैं। वहीं डॉक्टर्स का कहना है कि ये सब व्यक्ति की निजी सोच पर निर्भर करता है। कुछ महिलाओं को लंबे या मोटे पीनस से ज्यादा यौन सुख मिलता है, जबकि कुछ महिलाएं छोटे और पतले पेनिस को पसंद करती हैं। यहाँ पर सबसे अहम बात यह है कि आप खुद अपने शरीर के इस अंग से कितने संतुष्ट हैं और आपका अपनी पार्टनर के साथ सेक्स करने का अनुभव कैसा है। दोस्तों, पीनस के सामान्य साइज और शेप से आप अपनी सेक्सुअल लाइफ को लेकर ज्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करते हैं और सेक्स को ज्यादा एंजॉय कर पाते हैं। अपनी महिला पार्टनर को चरम सुख का एहसास आसानी से करा पाते हैं। दोस्तों, लिंग को मोटा, लंबा और बड़ा करने की दवाई जानने से पहले इसकी लंबाई और मोटाई को जानना बहुत जरूरी है, ताकि लोगों में ये भ्रम की स्थिति ना रहे कि उनका लिंग छोटा है। लिंग का साइज किशोरों व बच्चों में नहीं नापा जा सकता, क्योंकि वो उम्र में बढ़ते पायदान पर होते हैं। इस उम्र में उनका शारीरिक विकास होता है। यही कारण है कि उनका लिंग भी उसी अनुपात में बढ़ता है। लेकिन पुरुषों पर किए गए शोध के अनुसार उनके लिंग के साइज को लेकर एक औसतन आंकड़े निकाले गए हैं, जो कुछ इस प्रकार हैं। देखा गया है कि कुछ लोगों का लिंग स्ट्रेचिंग के बाद जहां सीधा होता है, तो कुछ लोगों में ये टेढ़ा व हल्का नीचे की ओर झुका हुआ होता है। लिंग के टेढ़ेपन की वजह से सेक्स के दौरान परेशानी हो सकती है। हर व्यक्ति के लिए लिंग के बढ़ने की प्रक्रिया अलग-अलग होती है, लेकिन सबसे अधिक किशोरावस्था में यानी 11 साल से 18 साल की उम्र में लोगों का लिंग सबसे ज्यादा विकसित होता है। वहीं 21 साल तक लिंग बढ़ता है। देखा गया है कि बिना स्ट्रेचिंग व इरेक्शन के पुरुषों के लिंग की लंबाई 8.12 सेंटीमीटर होती है। ये सामान्य लंबाई है। बिना स्ट्रेचिंग और इरेक्शन के पुरुषों के लिंग की मोटाई 9.14 सेंटीमीटर होती है। पुरुषों में स्ट्रेचिंग और इरेक्शन के बाद लिंग की मोटाई 11.46 सेंटीमीटर होती है।
पुरुषों में स्ट्रेचिंग और इरेक्शन के बाद लिंग की लंबाई तेरह दशमलव एक सेंटीमीटर हो सकती है। पुरुषों के पीनस की अधिकतम और आकर्षक लंबाई 17 सेंटीमीटर यानी 7 इंच मानी जाती है, जिसको देखकर अधिकतर महिलाएं खुशी महसूस करती हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं कौन सी दवा से आपका LingLamba हो सकता है। वैसे तो LingLambaKarneKi बहुत सी दवाएं और औषधि मार्केट में उपलब्ध हैं, लेकिन दोस्तों जितनी आसानी से ये दवाई उपलब्ध है उतनी ही खतरनाक भी। इसीलिए हमें ये सभी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि पीनस हमारे शरीर का सबसे संवेदनशील अंग है। जरा सी भी लापरवाही से आप जीवन भर के लिए नपुंसक हो सकते हैं। दोस्तों, काफी रिसर्च के बाद आज मैं आपको बताने जा रहा हूं LingLambaKarne की सबसे अच्छी दवाई, जिसे डॉक्टर ने भी प्रमाणित किया है। इसका नाम है हैमर ऑफ थॉर। आपको हर सुबह और शाम एक कैप्सूल खाना चाहिए पानी के साथ, और कैप्सूल खाने के 10 से 15 मिनट बाद एक चम्मच कॉफी खानी है। उसके बाद हैमर ऑफ थॉर के जेल से अपने पीनस की मसाज करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। किसी शिकायत या सुझाव के लिए कमेंट करें। धन्यवाद।